अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस और अगले कुछ मॉड्यूल्स में हम सोशल एंटरप्रेन्योर्स को जो Organizational Structures या डिज़ाइन अवेलेबल हैं कि वो अपने वेंचर को किस तरह डिज़ाइन करेंगे, उनके बारे में बात करेंगे। सोशल एंटरप्रेन्योर्स को मुख्तलिफ़ किस्मों के डिज़ाइन ऑप्शंस अवेलेबल हैं। उसमें प्योर नॉन फॉर नॉन प्रॉफिट से लेकर फॉर प्रॉफिट तक एक स्पेक्ट्रम है जो उन्हें अवेलेबल है। दरमियान में बहुत सारी हाइब्रिड ऑप्शंस भी आती हैं। हम वन बाय वन इन सब का जायज़ा लेंगे। Social Entrepreneurship के मैदान में आने से पहले सोशल सर्विसेज और गुड्स की जो डिलीवरी थी उसके लिए जो ऑर्गेनाइजेशंस थी उन्हें चैरिटीज़ या चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस कहा जाता था। इनका डिज़ाइन बहुत सिंपल था। अमूमन ये टैक्स एग्जम्प्ट ऑर्गेनाइजेशंस होती थी, चैरिटी बेस्ड। टैक्स एग्जम्प्ट इसलिए कि ये अमूमन उस तरह के डिफ़िकल्ट काम करती थी जो या तो गवर्नमेंट करना नहीं चाहती थी या गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स जो हैं वो उनको करने के काबिल नहीं थे। फॉर एग्ज़ाम्पल कम्युनिटी डेवलपमेंट या एजुकेशन रिमोट एरियाज़ में या इस तरह की सर्विसेज, तो उनको टैक्स एग्जम्पशन उन चैरिटीज़ को दे दी जाती थी जो इस तरह के काम करती थी। और फिर गवर्नमेंट्स जो हैं वो हैप्पीली जो अपनी ग्रांट्स होती थी इन इश्यूज़ के ऊपर, इन सोशल गुड्स और सर्विसेज के लिए, वो भी इन चैरिटीज़ को चैनल कर देती थी। इसी तरह वो लोग प्राइवेट इंडिविजुअल्स जो इंटरेस्टेड होते थे इन कॉजेज़ को, इन सोशल सर्विसेज को सपोर्ट करने में, वो भी अपने डोनेशंस और ग्रांट्स जो हैं वो इन चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस को देते थे। तो बेसिकली ये चैरिटीज़ जो हैं ये एक सिंपल डिज़ाइन था और किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का, जिसमें आ, कुछ लोग हैं, एक ग्रुप ऑफ पीपल है, जो भी वो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं वो किसी सोशल कॉज के लिए हैं, वो टैक्स एग्जम्प्ट हैं और वो गवर्नमेंट्स या प्राइवेट इंडिविजुअल्स की ग्रांट्स या उनके डोनेशंस के ऊपर जो है अपना काम कर रहे हैं। उसमें कोई प्रॉफिट का इशू नहीं है, उसमें कोई इस तरह के रेवेन्यूज़ इन्वॉल्व नहीं है। लेकिन Social Entrepreneurship के मैदान में आने से सोशल गुड्स और सर्विसेज की डिलीवरी के हवाले से सिचुएशन चेंज हो गई। सोशल एंटरप्रेन्योर्स को अपने वेंचर्स को डिज़ाइन करने के लिए, अपनी ऑर्गेनाइजेशंस को सेटअप करने के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस अवेलेबल थी डिज़ाइन के हवाले से। इन ऑप्शंस को कंसिडर करने के लिए उन्हें एक डिसीजन करना होता है कि किस किस्म का जो डिज़ाइन है वो मेरे मिशन के हवाले से सूट करेगा। तो सबसे पहले तो एक मिशन है जो उसकी कमिटमेंट है कि वो उसको अचीव करने की कोशिश करेगा या करेगी।
उसके बाद एक अपॉर्चुनिटी है, जैसे हम थ्रू आउट बात करते आए हैं कि अगर एक अपॉर्चुनिटी वो स्पॉट करते हैं कि उस मिशन को अकम्प्लिश करने के लिए मौजूद है, तो फिर उन्हें सोचने की ज़रूरत है कि अब Organizational स्ट्रक्चर क्या हो, डिज़ाइन क्या हो जिसके हवाले से वो काम कर सकें। तो एक तो उसे मिशन के साथ अलाइन होना चाहिए, लेकिन उससे भी कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। मसलन ये कि डिज़ाइन ऑप्शंस हैं क्या-क्या, कौन-कौन से डिज़ाइंस अवेलेबल हैं, कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स अवेलेबल हैं उस मिशन को अचीव करने के लिए। दूसरे नंबर पर जो डिज़ाइंस अवेलेबल हैं मिशन के हवाले से, उनमें से कौन सा डिज़ाइन मिशन को बढ़ाने में, इम्पैक्ट क्रिएट करने में ज़्यादा मुआविन हो सकता है, ज़्यादा मिशन के साथ अलाइंड हो सकता है। तीसरे नंबर पर यह भी कंसिडरेशन होगी कि लीगल इम्प्लीकेशंस क्या होंगी किसी ख़ास डिज़ाइन की। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर वो कारपोरेशन के तौर पर अपनी ऑर्गेनाइजेशन को, अपने सोशल वेंचर को रजिस्टर करवाते हैं तो कॉरपोरेशन की अपनी लीगल कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, कुछ उनके पास गुंजाइश होती है कि वो क्या कर सकते हैं और क्या नहीं। इसी तरह अगर वो अपने वेंचर को नॉन प्रॉफिट के तौर पर रजिस्टर कराएंगे तो उसमें कुछ लिमिटेशंस और कुछ उनके एडवांटेजेस होंगे। तो ये एक कंसिडरेशन होगी सोशल एंटरप्रेन्योर के लिए। इसके अलावा ये भी देखने की ज़रूरत होगी कि जो लीगल इम्प्लीकेशंस इस डिज़ाइन की हैं उससे रिसोर्सेज के हवाले से क्या इफ़ेक्ट आएगा। जैसे मैंने एग्जांपल दी कि अगर कारपोरेशन है तो उनके रिसोर्सेज, ख़ास तौर पर फाइनेंशियल रिसोर्सेज मुख्तलिफ़ ज़राए से आते हैं विज़ावी कोई नॉन प्रॉफिट अगर ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर कराई है तो उनके रिसोर्सेज के। तो सोशल एंटरप्रेन्योर्स को डिज़ाइन डिसाइड करते हुए मिशन अलाइनमेंट के अलावा, अपने मिशन की अचीवमेंट के अलावा ये ग्राउंड रियलिटीज़ जो हैं इनको भी कंसिडर करना है। इन शॉर्ट, अगर हम सोशल एंटरप्रेन्योर्स को जो Organizational Structures या डिज़ाइन अवेलेबल हैं उन्हें इमेजिन करें एक स्पेक्ट्रम के ऊपर, तो एक एंड जो है उस कॉन्टिन्यूम या स्पेक्ट्रम का वो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि बहुत हद तक चैरिटी से मिलती जुलती हैं। जो दूसरा एंड है उस पर फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो काफ़ी सिमिलर हैं कारपोरेट सेक्टर के वेंचर्स से। जिस तरह के कारपोरेट या बिजनेस वेंचर्स होते हैं उसी तरह सोशल वेंचर्स हैं। इन दोनों के दरमियान में ये जो पूरा कॉन्टिन्यूम है उसके ऊपर हाइब्रिड फॉर्म्स आ जाती हैं। हाइब्रिड मीन्स के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो नॉट फॉर प्रॉफिट के और कुछ जो हैं वो फॉर प्रॉफिट के मुख्तलिफ कॉम्बिनेशंस में अगर इकट्ठा करके सोशल एंटरप्रेन्योर्स अपने वेंचर को रजिस्टर कराते हैं या उसको डिज़ाइन करते हैं तो हम उन्हें हाइब्रिड कहते हैं। इनमें से हर एक डिज़ाइन या Organizational स्ट्रक्चर की जो ऑप्शन है इसके बारे में हम डिटेल से अगले मॉड्यूल्स में बात करेंगे। Thank you.